असलाव में कुछ स्टूर्ट वेल्कुम टो मैं यूट्यूब चैनल मैथ वाली सरकार आज नाइन्थ क्लास के फॉर्स चैप्टर का सेकिंड लेक्चर पढ़ेंगे तो आज के लेक्चर में सबसे पहला जो मारा टॉपक है वो है टाइपस ऑफ मेंट्रिस तो प्रिविस लेक matrix की definition बढ़ेती order of a matrix पढ़ाओ और हमने equal matrices बारा के पढ़ेने types of matrices और exercise 1.2 complete करेंगे तो चलें lecture स्टार्ट करते हैं कि सबसे पहले हम types of matrices में ते हूं Перв था weary matrix और क्वेंट मैंट्रिक्स बहुत अइज बहुत इस एसा मेत्रक्स जिसमें स्रफ एक ही रो मेत्रिक्स में तो अगर क्या आघ और एक कॉलम मेत्रिक्स क्या गई इसी तरह next is square matrix square matrix में rows और columns की तादाद equal होगी तो यह definition कहलाएगी कि our matrix in which number of rows are equal to number of columns और इसी तरह अगली definition पर चलते हैं next definition is null matrix नाम से पता चल रहा है तो इसमें सारे elements null लोंगे means zero a matrix initial elements are zero transpose of a matrix matrix का transpose क्या होता है आपको पहले definition read transpose of a matrix m is obtained by interchanging rows into columns and columns into rows या आप columns को rows में convert कर दें या rows को columns में convert कर दें तो आपका कौन सा matrix बंजेगा उसका transpose बैसे m matrix है इसका transpose को m की power t लिखे पहें तो यह मैंने क्या कि यह row है column बना दिया यह row है column बना दिया उसके पाद आजए negative of a matrix negative of a matrix क्या करना है आपने matrix के all elements की science change कर देनी है plus है तो minus कर देनी है minus है तो plus करना है यह उसका क्या हो जाएगा negative matrix बन जाएगा इसके पास symmetric matrix symmetric matrix में क्या होगा आपके पास यह हमेशा square होगा square matrix हमेशा symmetric होता है ठीक है तो एक ट्रांस्पोस हम लें और वह एक equal आजाए उसी matrix की equal आजाए तो यह आपका symmetric matrix के लागए अब इसकी पहचान क्या है बगार क्याइब की कैसे चेक करेंगे कोई भी elements आदेंगे कोई भी elements हो सकते हैं इसको आप ने देखना जो element यहां पर है वही यहां पर होना चाहिए जो element यहां पर है वह इदर हो मतलब इदर वाला set और यह वाला set same हो तो यह वाला matrix हमेशा symmetric होगा ठीक है मतलब क्या है कि आपने उस matrix का ट्रांस्पोर लेने हैं वह आपने नेगेटिव की को लादे अब इसकी example क्या है example आप तुछ सभी बना सकते हैं कैसे बनाएंगे आपने diagonal में हमेशा zeros रखने जो यहां पर होगा उसका नेगेटिव यहां लिखना है जो यहां पर है उसका नेगेटिव इदर तो डाइगनल में हमेशा 0 होते हैं आपको डिरेक्ट भी पता चल जाएगा में आ जाए आप ने क्या देखना है डाइगनल जीरो आ गया इसका मतलब यह स्क्यूस में रखता है अब आपने चेक करना है यहां पर टू है तो यहां पर नेगेटिव होना चाहिए तो यहां पर न करने डाइगनल में डाइगनल में में घ्क्साब होता हैं ऑसको मेंट्रेक्स इन विच अट लीस्ट वन इंट इन डाइगनल इसन चाहिए और यह वाला जो आपका और बाकी जो non diagonal elements हैं यह zeros हो जाएं तो ऐसे matrix को बोलेंगे हम diagonal matrix ठीक है scalar matrix scalar matrix में क्या होता है कि आपका diagonal matrix हो गाई है diagonal matrix में सारे बाकी के elements zero होते हैं diagonal के अंदर एक जैसे elements आदे non zero elements हो जाएं जैसे 7776622 तो यह कौन सा matrix कहलाएगा scalar matrix कहलाएगा और last question unit या इसको identity भी बोलते हैं इसको capital I से represent करते हैं diagonal matrix होगा और elements सारे के सारे diagonal के अंदर क्या होंगे one unit का मतलब होता है one तो ऐसे matrix को में बोलेंगे unit matrix या identity में तो अब हम exercise one one two start करते हैं सबसे पहले question number one में आपने जिस्ट यह जो matrices given है इनके बारे में बताना है इसमें से कौन सा नाल मेट्रेक्स है कौन सा रो मेट्रेक्स है कौन सा कॉलम मेट्रेक्स है कौन सा identity मेट्रेक्स है तो आपको definitions भी सारी बता दी है अब हम इनकी टाइप बताएंगा जी पहला कौन सा होगा जी यह है नल मेट्रेक्स जी बता जी सेकेंड रो मेट्रेक्स है थर्ड वाला कौन सा है जी थर्ड वाला कॉलम है फिफ्थ दी अभी बताया मैंने यूनिट यह है जी नल ये एक ही कॉलम consists करता है ये कॉलम मेट्रेक्स है जैलें ये आपको बटाना है कॉन सा कॉलम है कौंसा स्क्वेर है कॉन सा नल कॉन सा आके पास जूनर्ट है तो इन questions में सिर्फ आपने इनकी types बतानी है चलें पहला हां जी पहला कौन सा है two rows three columns कौन सा हो गया rectangular हो गया ठीक हो गया यह वहला कौन सा जी column बस इसको आपने book पर ही कर लेना है यह सिर्फ आपको practice किरवाई जा है कि कौन सा matrix किस टाइप का है तो आपने बस इस बताते हैं यह बटा जी two rows two columns कौन सा हो गया square यह हो गया जी unit diagonal में one है बाकी सारे zero है दो columns है तीन rows है तो कौन सा हो गया rectangular यह एक ही रो आ रही है कौन सा हो है जी row एक ही column है कौन सा है column अब इसमें आप यह कह रहे होंगे कि यह rectangular भी है बिल्कुल ठीक है लेकिन जो इसकी rectangular के साथ-साथ यह column matrix होंता है यह भी rectangular है लेकिन specific type मक्सूस type हो कौन सी है वह rectangular भी कहा सकते हैं लेकिन आपने सिर्फ जो best answer है वह देने हैं इसमें rows और columns की तादा सेम है स्क्वाइर हो गया है यह कौन सा है होविस बाद है सारे zeros है तो नल मेंटर्स हो गया ठीक है अब आप जलते हैं क्वेश्चन नम्र थ्री में क्वेश्चन नम्र थ्री में आपने बताना है वह गया है डाइगनल कौन सा है आइडेंटिटी कौन सा है सबसे पहला कौन से यह यह हैं और उसके साथ साथ सकेलर बनेगा जो इसकी प्रपर बनेगी जी definition है वो बनेगी यह scalar है ठीक है यह आपका diagonal है इसमें कोई दो element same नहीं आ रहे है तो यह only diagonal है तो best answer है वो देने इसमें diagonal तो है लेकिन यह unit बनेगा क्योंके तमाम elements इसके one है diagonal में यह आपका देखो at least one non zero तो एक नॉन जीरो आ गया बाकी zeros है तो यह भी कौन सा हो गया diagonal है ठीक है तो यह आपके हैं जी questions question number three में यह बताना है आपने यह तो खैर जस्ट टाइस बतानी थी अब आजए जो proper question है जो question paper में आ ज़ता होता है आपने इस matrix का negative find देना है आपको बताया था definition बिटा याद देना रखने है definition जो हैं यह बहुत important होती है तो आपने इसका negative निकालने negative को कैसे represent करते है माइनस बीजें आपने क्या करना है इसके तमाम elements की signs change कर देनी है यह माइनस हो गया यह प्लस हो गया यह माइनस हो गया यह भी माइनस हो गया तो किसी भी matrix का negative कैसे निकालने है आपने उसके elements की signs change कर देंगे प्लस को माइनस बना देना है एक टीज रेपेजेंट करूंगा अब आपको एक column दिया जा रहा है या तो columns को rows में convert कर दें या rows को columns में तो मैं ऐसे करता है यह पूरी rows है ना इसको column में convert कर देंगा लो जी इसका transpose हो गए इसी जारा इसका transpose लेना है आपने बी का transpose यह रो है इसको मैं column बना दूंगा यह होगए इसका transpose C matrix इसका आपने transpose लेना है इसको जरा समझो यह row है यह row है यह row है यह row है यह या तो rows को columns में बना दें मैं कहा करूंगा फुरा असान वे में जाएंगे कि पूरा column है दो इस पूरे कॉलम को रो बना दो इस पूरे कॉलम को रो बना दो यह क्या होगा इसका ट्रांस पोज गया तो यह आपके फाइव क्वेस्टन जो है यह इसी तरह करने हैं यह में स्वेस्टन में जादा आते हैं अब जो question important है वह है question 6 smart vai bres में भी क्वेस्टन शामिल है यह भी शामिल है लेकिन यह में सी क्यूज में आते हैं अब हम वह प्रॉपर वाला जो question है जो paper में आता है as a short question वो गड़ते हैं जी अब आज है यह जो important question ने शोर्ट में आता है वर्षिन नमर्शिक्स फार्ट है आपको यह मेट्रिक्स गिए अपने एड्रांस्पोज का फिर होड्रांस्पोज एक शर्णी को कि इसके पूट करने एक बहुत इसी है सॉल्फ करते हैं पहला स्टेप A का ट्रांस्पोज लें आप तो ये आपका A है इसका ट्रांस्पोज लेने ये रो है इसको कॉलम बना दिया ये रो है इसको कॉलम बना दिया एक दफ़ा हो गया ट्रांस्पोज अब दूस्री दफ़ा लेंगे और ये A के equal आना साहिए अब इसका फिर मैं transpose लेता हूँ ये row है column बना दिया ये row है column बना दिया अब इसकी शकल कैसे साथ मिल रही है जी बिल्वल इसका मतलब है ये A के equal आ गया तो A का transpose का again transpose किसके equal होता है A के equal होता है और ये ही proof करना था so hence prove तो बहुत ही असा question है उसको मैं कहता हूँ ये हलवा question है अगर paper में आ गया तो two marks का question है आपका ठीक है तो ये आपकी exercise one point two जो है ये हो गई है complete और मैं कहता हूँ ये sheet हो गई है मतलब कि आपने इसको याद भी रखने है तो उसके लिए Allah हाफिज and stay blessed